विदेश से कुछ आतताई काइंड ऑफ पर्सन जो डिस्ट्रॉइंग मेंटेलिटी जिनका था, वो लूटने लूट लूटने वाली मेंटेलिटी जो डिस्ट्रैक्शन पे ज़्यादा बिलीव करते थे, वो हमारे देश आए और हमें लगा कि वाह <laughs> ये तो हमारे देवी देवता पर मतलब हमारे यहाँ आ गए।
जी। लूटने आए थे। हम्म। बिल्कुल। हाँ।
और उन्होंने क्या किया, हमारे इमोशंस के साथ धीरे धीरे चीट करना शुरू कर दिया।
हम्म।
इन लोगों ने उस चीज़ का फ़ायदा उठाया, चकाचौंध वाली दुनिया को दिखाया, मॉडर्नलाइज कर दिया चीज़ों को, लोगों को पसंद आया।
हम्म। जी।
वो साइंस कितना अच्छा, साइंस साइंटिफिक लाइफ जीते हैं और हम अंधविश्वास में जी रहे हैं।
बिल्कुल।
नहीं, कोई कोई भी धर्म except Hindu, Hinduism, if we talk about other religion, Muslim धर्म के ग्रंथ कभी वो साइंस को रिलीज नहीं कर सकते।
हम्म।
साइंस के ऊपर उनका धर्म ग्रंथ नहीं है कि मैंने साइंस का साइंटिफिक चीज़ें इन धर्म ग्रंथ से लिया है, कभी कोई क्लेम नहीं कर सकता। क्रिश्चियनिटी, कोई साइंटिस्ट ये ब्लेम, इवन साइंस साइंटिस्ट जो है क्रिश्चियनिटी के अगेंस्ट है कि इनमें धर्म है ही क्या।
हम्म। सनातन संस्कृति और hindu dharm के अंदर अगर आप देखेंगे तो आपको बहुत कुछ ऐसी चीजें मिलती हैं जिन सवालों के जवाब आपको कभी नहीं मिलते, या जिन सवालों के जवाब में आपको हमेशा कहानियां सुना दी गई होंगी, चाहे वो krishna से जुड़ी हो, चाहे ram से जुड़ी हो, या सनातन संस्कृति से जुड़ी हुई हो, चाहे वो आपके धर्म से जुड़ा हुआ हो या वर्ण व्यवस्था से जुड़ा हुआ हो। कहते हैं कि जो ब्राह्मण के घर में पैदा हुआ वो ब्राह्मण होगा, या जो शूद्र के घर में पैदा हुआ वो शूद्र ही रहेगा, क्योंकि उसका जन्म ऐसे कुल में हुआ है। तो क्या ये वर्ण व्यवस्था जो सनातन संस्कृति में थी वो ठीक वैसी ही थी जैसी हमें समझाई जा रही है, या फिर हमें समझाया कुछ और जा रहा है और असल जड़ में कुछ और है? ये समझने के लिए मैं आज एक podcast आपके पास लेकर आया हूं। नमस्ते, आप लोगों के साथ एक बार फिर से हाजिर हूं मैं। मेरा नाम तुषार कौशिक, आप लोग जानते हैं, डिजिटल जॉकी आप देख रहे हैं, और आज डिजिटल जॉकी के नए podcast में हम इसी पर बातचीत करेंगे। धीरज प्रभु जी मेरे साथ आज इस पूरे podcast में रहेंगे, और धीरज प्रभु जी ने कई ऐसी बातों पर आज हमें वो सब कुछ बताया है जो शायद आपको अगर बताया गया होता या हम सबको बताया गया होता तो आज सनातन धर्म पर इतने सवाल उठाने वाले लोग पैदा ही नहीं हुए होते। तो चलिए आज के इस podcast को वो लोग जरूर देखें जो सनातन धर्म को असल में एक विज्ञान और एक असल में सनातन ही मानते हैं। तो आइए बिना देर करे आज के podcast को मैं शुरू करता हूं। कैसे हैं आप धीरज जी?
हरे krishna, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं?
हरे krishna. मैं बहुत अच्छा हूं, और आप जैसे लोग जब आते हैं स्टूडियो में और हमसे बात करते हैं हम बहुत अच्छे हो जाते हैं, क्योंकि हमारी बात एक ऐसे व्यक्ति से होती, कहते हैं कि भगवान ना मिले तो भगवान का अगर सच्चा भक्त मिल गया तो आपको भगवान भी मिल गया।
मिल गया, बिल्कुल।
तो आप मुझे लगता है कि उसी तरीके से हमारे स्टूडियो में आए हैं कि भगवान नहीं सही तो भगवान के भक्त ही आ जाएं तो हम धन्य हो जाएं।
Thank you so much.
बहुत अच्छा लगता है जब आप जैसे भक्त आते हैं, iskcon को मारने वाले लोग आते हैं, iskcon से जुड़े हुए लोग आते हैं, तो एक भक्ति साथ में आती है हमारे पास। और वो भक्ति, कहते हैं कि जीवन में भक्ति मिल गई तो सब कुछ मिल गया, भक्ति की शक्ति ही अलग होती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो हरे कृष्णा के साथ मैं आज के podcast को शुरू करता हूँ। और मेरा पहला सवाल ही कृष्ण से जुड़ा हुआ है और मेरा सवाल ही यही है कि कृष्ण क्या हैं आप, क्योंकि सबके लिए अलग अलग हैं, उनके रूप अलग अलग हैं, तो कृष्ण आपके लिए क्या है?
देखिए, हर व्यक्ति का इस दुनिया में, संसार में अगर देखें तो I think seven to eight billion people हैं।
जी।
उसमें से हर व्यक्ति का मत अलग होता है, लेकिन हम अपने मत के अनुसार नहीं चल सकते। जब जैसे कि अगर आप सोचते हैं कि two plus two equal to five, तो ये आपका मत हो सकता है, लेकिन आप अपने मत से चीज़ों को सॉल्व नहीं कर सकते।
जी। हम्म। बिल्कुल।
तो आपको एक ऑथराइज्ड या ऑथेंटिक बेस से चलना पड़ेगा। जैसे कि टू प्लस टू अगर आपको पूछा जाए तो आप भी फोर बताएंगे और मैं भी फोर बताऊंगा, या कोई थर्ड पर्सन से पूछा जाए तो वो भी फोर बताएगा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
दैट मीन्स कि एक सिस्टमेटिक प्रोसेस बनाया गया है, उस प्रोसेस को हमें फॉलो करना पड़ता है।
हम्म।
उसी तरह हर religion में उसका एक मैनुअल मैनुअल गाइड है।
ओके।
उसमें अगर आप क्रिश्चियनिटी में जाएं तो वहाँ पे बाइबल है, अगर आप मुस्लिम मुस्लिम में जाएं तो वहाँ पे कुरान है।
हम्म।
तो हमारे धर्म में भी अलग अलग तरह के ग्रंथ हैं। चूँकि जिसका जितना स्टैंडर्ड होता है उसी के अनुसार उसको उतना मतलब कि काइंड ऑफ बुक्स पढ़ने पड़ते हैं, बुक्स का ज्ञान ज्ञान लेना पड़ता है।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
तो हमारे धर्म में भी शास्त्र दिए गए हैं। उस शास्त्र में चार वेद हैं, 108 उपनिषद हैं और 18 पुराण हैं। और पुराणों के अनुसार भगवान कृष्ण जो हैं स्वयं भगवान हैं। और अगर भगवान का डेफिनेशन बताएं तो हो सकता है कि जैसे कि हर व्यक्ति का एक अलग अलग डेफिनेशन होता है।
जी।
जैसे कोई गरीब व्यक्ति को आप अमीर नहीं बोल सकते, कोई एक नॉर्मल व्यक्ति को आप एमपी एमएलए नहीं बोल सकते, और जिसके पास डिग्री ना हो उसको आप डॉक्टर नहीं बोल सकते।
बिल्कुल। हम्म।
दैट मीन्स कि कोई हर व्यक्ति के पास एक पर्टिकुलर डेजिग्नेशन है, एक सर्टिफिकेट है, उसी के अनुसार हम उसको पुकारते हैं।
जी।
अगर प्रधानमंत्री के पद पे है तभी हम प्रधान मोदी को प्रधानमंत्री बोल सकते हैं।
हम्म।
उसी प्रकार अगर हम कृष्ण को भगवान बोल रहे हैं तो इसका मतलब कृष्ण ने कुछ ना कुछ तो उसके पास ओपुलेंस या चीज़ें चीज़ें धारण कर रखा होगा।
बिल्कुल। हम्म। जी।
तो भगवान का डेफिनेशन क्या होता है उसको हम आसान भाषा भाषा में समझ सकते हैं। जिसके पास छः ओपुलेंस हो, जिसके पास छः ओपुलेंस हो, अगर वो छः ओपुलेंस एक व्यक्ति में आ जाए तो वो भगवान हो सकता है।
ओके। अच्छा, ये क्या होता है ओपुलेंस?
ओपुलेंस मतलब कि जैसे कि आ, कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा अमीर हो सकता है तो उसको हम मिलेनियर या बिलियनियर बोल सकते हैं।
हम्म।
तो कृष्ण बहुत रिचनेस है उनके अंदर, बहुत ज़्यादा रिच है।
अच्छा।
इवन आपने सुना होगा सुदामा जब उनके पास गए थे तो सुदामा को इतना धन दिया था कि कुबेर से ज़्यादा धन हो गया था।
हम्म। हाँ, वो भी तीन मुट्ठी चावल खाने की कहानी मैंने सुनी है।
हाँ, एग्जैक्टली।
हाँ।
और आपने सुना होगा कि ध्रुव एक छोटा सा बालक भगवान से जब तपस्या किया तो हमारे पास 14 प्लानिटरी सिस्टम है, उसमें से एक ध्रुव लोक अलग है जिसे हम भौतिक जगत का बैकुंठ कहते हैं।
जी। हम्म। अच्छा।
तो आप सोचिए कि भगवान ने उसे बैकुंठ लोक दे दिया, ध्रुव लोक दे दिया, मतलब भगवान के पास बहुत ज़्यादा रिचनेस है, बहुत ज़्यादा पैसा है, धन है। दूसरा चीज़, जिसके पास ब्यूटी सबसे ज़्यादा है, ब्यूटी मीन्स सुंदरता।
जी।
आपने सुना होगा कि जैसे कि शिव जी को आ, मतलब ध्यान भंग करने के लिए कामदेव ने, कामदेव हमारे इस भौतिक संसार में सबसे सुंदर व्यक्ति कहलाते हैं।
हम्म।
जितनी भी सुंदरता, चाहे हम, आप, ये जितने भी वीमेन जितने भी हैं, सबकी सुंदरता कामदेव से आती है।
अच्छा।
Means Kamdev he is most beautiful beauty kind of you can say या।
Is a god of beauty.
तो अब समझिए कि कामदेव इतना टॉप लेवल पे है कि उन्हीं से ब्यूटी सभी को सप्लाई हो रही है।
हम्म।
उनका एक दूसरा नाम है मदन, और भगवान कृष्ण का एक नाम है जो बांके बिहारी के मंदिर से पहले आपको मिलेगा, मदन मोहन मंदिर।
अच्छा। जी।
तो भगवान जो है मदन मोहन है, इसका मतलब जो मदन को भी मोहित कर दे वो कृष्ण है।
आहा, जय हो।
तो that means beauty on top, richness on top, knowledge, knowledge on top.
ji. hmm.
अगर आप देखेंगे शास्त्रों के अनुसार तो भगवत गीता पूरी दुनिया में फेमस है। इवन कृष्णा ने अर्जुन को भगवत गीता का ज्ञान दिया, इसका मतलब कि नॉलेज भी परफेक्ट है और अभी तक चल रहा है।
जी। हाँ, बिल्कुल।
And second, convincing power, means fourth is convincing power. He can convince anybody, he has capability to convince anybody.
Okay। क्या वो नेचर को भी कन्विंस कर सकते हैं?
Arjun obviously nature से परे हैं।
ओके।
जैसे नेचर का एक त्रिगुणात्मक शक्ति होती है, सतोगुण, रजोगुण एंड तमोगुण।
ओके। जी। जी।
भगवान कृष्ण जो है इन तीनों गुणों से ऊपर है, तो ये तीनों को कंट्रोल कर सकते हैं भगवान, ये तीनों गुण से ऊपर आते हैं।
अच्छा। ओके। जय हो।
तो दैट मीन्स कि अर्जुन कन्विंस। अब भगवान के पास सबसे ज़्यादा शक्ति है, है ना, strength, god of power.
हम्म। He is a god of power. Hmm.
Definitely हर देवी देवता के पास पावर है, लेकिन कोई व्यक्ति ये क्लेम नहीं कर सकता कि गोवर्धन पर्वत जो कि अराउंड 22 24 किलोमीटर के रेडियस में है, उसको भगवान ने कानी उंगली पे भी नहीं, कानी उंगली के tip of the nail, you know, नाखून के ऊपर उठाया था।
एग्जैक्टली. Tip पर। या हाँ। वाह।
That means we can understand कि भगवान के पास कितना शक्ति है। सात दिन तक वो भी लगातार वो पूरे गोवर्धन पर्वत को धारण किया बाल्यावस्था में, डेफिनेटली।
और वो भी बाल्य अवस्था में I think. हाँ।
तो भगवान के पास इतना शक्ति है। तो इस तरह से जो छह ओपुलेंस है, strength, beauty, power, knowledge and the influencing power, तो इस तरह से जो छह पावर जिसके पास एक साथ, इवन लास्ट जो है रिनाउंसिएशन, मीन्स जो जिसके अंदर वैराग्य हो, कंप्लीट वैराग्य।
ओके।
वैराग्य भी तीन प्रकार के होते हैं। जैसे कि पहला वैराग्य होता है कि जो कंप्लीट हो, मतलब आप सब कुछ छोड़ के आप चले गए, आप या तो जंगल चले गए या पहाड़ पे तपस्या करने के लिए, मतलब मुड़ के आपने मीन्स कंप्लीट त्याग।
हम्म।
इस चीज़ को समझिए। दूसरा वैराग्य होता है जिसको हम कहते हैं मरकट वैराग्य। जैसे कि मान लो कि हम कभी किसी के you know किस कोई ऐसा अनवांटेड चीज़ देख लिया जो हमारे एक्सपेक्टेशन से बाहर थी और हमें देखने के बाद लगा कि अरे जैसे आप आपके चैनल पे मैंने देखा दो तीन वीडियो बहुत अच्छा डाल रखना, तो उससे हमें देखने के बाद ऐसा लगा कि ये सब कुछ मोह माया है, सब मोह माया है, सब कुछ त्याग दो।
जी। जी, जी। हाँ। सब मोह माया है, सब त्याग दो।
लेकिन सेकेंड थॉट आता है जैसे ये वेव जैसे होती है और जैसे ही हम कोई you know कंचन कामनी कुछ ऐसे ब्यूटीफुल पर्सन देख लेते हैं तो फिर हम उस उसमें मोहित हो जाते हैं।
हाँ, हाँ।
तो फर्स्ट स्टेज पे हमने हमें लगा कि ये सब मोह माया है और सेकेंड स्टेज पे जैसे ही हमने कुछ नया चीज़ देखा तो हमने उस पर मोहित हो गए। तो दैट मीन्स कि हमारा जो माइंड है स्टेबल नहीं है, वेव कर रहा है।
हम्म। हाँ।
तो इसको मरकट बैराग क्यों बोला? मरकट एक बंदर का नाम है।
अच्छा।
तो मरकट कभी कभी बंदर क्या होता है कि थोड़ा देर के लिए समय के लिए वो शांत हो जाता है, तो हमें लगता है कितना शांत बंदर है, बल्कि वो शांत नहीं है, वो अभी उत्पात मचाने वाला है।
हम्म। वो सोच रहा है कि कहाँ उत्पात मचाना है, अगली बार कहाँ जाऊं।
कहाँ उत्पात मचाए, लेकिन एग्जैक्टली, तो वही हमारे अंदर भी नेचर है। हमारे अंदर एक वेव्स की तरह आती है कि कभी हम हमारे अंदर वैराग्य आ जाता है, कभी अंदर हम माया में पड़ जाते हैं, मोहित हो जाते हैं।
जी।
तो इसको मरकट वैराग्य। एक तीसरा है युक्त वैराग्य। युक्त वैराग्य मीन्स कि आपके पास सब कुछ है बट योर नॉलेज, आप अपने नॉलेज के अनुसार उस चीज़ को ऑपरेट करते हैं, हर चीज़ को प्रॉपर तरीके से एक सेटल कर रहे हैं। आप ऐसा नहीं कि मोहित हो गए किसी के प्रति और उसमें आप गिर गए, नहीं, आपके पास ये इंटेलिजेंस होना चाहिए कि उस चीज़ को कैसे यूटिलाइज करें।
जी।
तो भक्ति में भी वही है, जैसे मेरे पास भी सब कुछ है, मैं भी जॉब करता हूँ, तो मुझे पता होना चाहिए कि जॉब से, जैसे कि हमारे हिंदू धर्म में, जैसे आजकल के एजुकेशन सिस्टम को डिस्ट्रॉय कर दिया गया।
जी।
पहले हमारे हिंदू धर्म में चार चीज़ के बारे में जोर दिया जाता था, धर्म, अर्थ, काम एंड मोक्ष।
मोक्ष।
अब क्या है कि हमारे हिंदू धर्म में सिर्फ अर्थ अर्थ सिखाया जाता है और काम सिखाया जाता है। अर्थ मीन्स आप एजुकेशन जो ले रहे हो उस एजुकेशन को कैसे अर्न करना है, उस एजुकेशन से पैसा कैसे अर्न करना है मीन्स अर्थ, एंड उस पैसे से कैसे भोग करना है, दैट इज काम।
हम्म। हम्म। और सही तरीके से उसका भोग करना है।
हाँ, वो नहीं सिखाया जा रहा है।
जी।
लेकिन हमारा जो एजुकेशन गुरुकुल सिस्टम था, एजुकेशन सिस्टम था, उसको अंग्रेजों ने, मुगलों ने डिस्ट्रॉय कर दिया।
जी।
तो पहले हमारा सबसे पहले था धर्म। एक व्यक्ति का धर्म क्या होना चाहिए, एक मनुष्य के क्या धर्म होना चाहिए। आप अगर हस्बैंड हैं तो आपका पत्नी के प्रति आपका धर्म क्या होना चाहिए, अगर आप पिता हैं तो आपका एक पिता के नाते आपका बच्चे के प्रति क्या धर्म होना चाहिए।
हम्म।
आप एक रिस्पॉन्सिबल पर्सन है सोसाइटी में तो आपका सोसाइटी के प्रति आपका क्या धर्म होना चाहिए। तो ये धर्म हमें सिखाती थी। दूसरा अर्थ भी सिखाती थी कि आपको अगर गृहस्थ आश्रम में, इसलिए वर्णाश्रम सिस्टम को डिवाइड किया गया था कि अगर आप गृहस्थ आश्रम में हैं तो यू हैव टू अर्न. तो अगर आप पैसे अर्न करते हैं तो उस अर्न को आप किस तरह से भोग करेंगे या कहाँ पे सही जगह पे उस चीज़ को लगाएंगे, तो दैट इज़ द काम।
हम्म।
एंड उसके बाद हमें मोक्ष का भी ज्ञान दिया जाता था कि कैसे हम इन चीज़ों से ऊपर उठ के जो मनुष्य जीवन का मुक्ति कैसे पाए।
मुक्ति कैसे पाएं? जी।
लेकिन आज कल ये सिस्टम को डिस्ट्रॉय कर दिया गया।
हम्म।
तो इट्स
तो अगर कुल मिलाकर जैसे आपने कहा कि krishna जो हैं वो उनके पास छह ओपुलेंस हैं, तो दूसरे जैसे भगवान ram की मैं बात करूं या दूसरे अवतार जो यहां पर आए, क्या ये उनसे अलग था?
डेफिनेटली हम्म हम्म। देखिए, एक होता है अगर हम भगवान krishna को लें, बाकी जो जैसे कि मान लो आप हैं, आपका नेचर एंड बिहेवियर, आपकी एक्टिविटीज़ हमारे सामने हो सकता है कि अलग हो, आपकी फैमिली के सामने अलग हो, आपके दोस्तों के सामने अलग हो।
जी। जी। बिल्कुल।
तो हर जगह हमारा नेचर और बिहेवियर हर जगह एक पर्टिकुलर सर्कमस्टांस सिचुएशन के अनुसार, प्लेस के अनुसार चेंज होता रहता है।
जी।
तो जैसा रिक्वायरमेंट्स होता है उसी के अनुसार हम ट्रीटमेंट करते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
अगर आप एक मिलिट्री में हैं, जैसे मेरा भाई भी मिलिट्री में है, तो अगर आप बॉर्डर पे हैं तो you can not be become emotional person, you have to act according to the situation.
ओके। hmm.
अगर उस सिचुएशन के अनुसार एक्ट नहीं करते तो आप मारे जाएंगे।
बिल्कुल, वो आपका धर्म है वहां पर।
यू कैन not trust anybody, और आप दया नहीं दिखा सकते उस सिचुएशन में।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो लेकिन कभी-कभी ऐसा सिचुएशन हमारे पास होता है जहां पे आपको दया दिखानी पड़ती है। तो उसी प्रकार भगवान जो है सिचुएशन और सर्कमस्टांस और प्लेस के अनुसार अपना अवतार लेते हैं।
हम्म।
He incarnates himself to to establish the dharma. अगर जैसे कि अगर आपके घर में कोई एक छोटा सा बच्चा है, उस बच्चे को आप ट्रीटमेंट अपने फिलोसॉफिकल अंडरस्टैंडिंग के द्वारा नहीं दे सकते।
हम्म।
जैसे कि आपके पास 500 का नोट है और एक हाथ में एक टॉफ़ी है या चॉकलेट है कैडबरी का, लाइक फैमिली पैक, जबकि फैमिली पैक चॉकलेट हंड्रेड रुपीज़ में आ रहा है और एक हाथ में आपके पास 500 का नोट है, तो आप बच्चे को आप दोनों दिखाइए, वो दोनों दिखाएंगे तो बच्चे चॉकलेट पे अटैक करेगा, क्योंकि he he don't have proper understanding कि 500 अगर मिल जाते हैं तो पांच फैमिली पैक आ जाएगा, सर वहीं तक है।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, उसकी सोच अभी वहीं तक है। हाँ।
तो भगवान भी इस सिस्टम को एस्टेब्लिश करने के लिए अलग अलग रूप में अलग अलग अवतार लेते हैं ताकि ये सिस्टम एस्टेब्लिश हो जाए। क्योंकि अगर जिसका छोटा बुद्धि है आप उसको बड़ी चीज़ें नहीं बता सकते, अगर आप बताएंगे तो आपको बेवकूफ़ समझेगा।
बिल्कुल सही बात है। हम्म।
अगर एक आर्ट्स के स्टूडेंट को आप मैथमेटिकल या साइंटिफिक चीज़ें बताएंगे तो आपको बेवकूफ़ या गधा समझेगा।
हम्म।
तो आपको उसी के रास्ते चलना पड़ेगा। अगर आप नहीं चलेंगे तो you can not you know become his friend.
आजकल जो लोग सनातन धर्म को नहीं समझ पा रहे या सनातन सभ्यता को नहीं समझ पा रहे, आप कहते हैं कि उन्हें समय के साथ आ, आ, चाहे वो अंग्रेजों का रूल रहा हो, मुगल बादशाह जो भी आए, उन लोगों ने कहीं ना कहीं बेवकूफ़ बना दिया, उस लेवल की सोच में सीमित कर दिया कि आप उस, उस एक ब-, जो ब्रॉड एंगल है सनातन सभ्यता का, उसको समझ नहीं पा रहे।
एक्चुअली देखिए, हमारे पास जैसे कि आपके पास भी फ़ोन है, हमारे पास जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स हम घर में लाते हैं उसके साथ एक मैनुअल गाइड आता है।
जी। बिल्कुल।
मैनुअल गाइड क्या करता है, आपको ऑपरेट करना सिखाता है, ऑपरेट की हाउ टू ऑपरेट।
बट लोगों में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, हम एक्चुअली इंडियंस में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि हम उस मैनुअल को फॉलो करने से पहले हम यूजर एक्सपीरियंस लेते हैं कि भैया थोड़ा आप मुझे बताना, ये मेरा ब्लूटूथ ऑन नहीं हो रहा, ये ब्लूटूथ कनेक्ट नहीं हो रहा, जबकि everything has mention in the manual guide, but we don't have time to read that.
हम्म। हाँ। हम्म। hmm.
तो उस सिचुएशन में हम क्या करते हैं, किसी दूसरे पर्सन पे हम उसको अथॉरिटी मानते हैं और अथॉरिटी के अनुसार ही हम उसको समझने की कोशिश करते हैं। जबकि अगर, अगर मैं हूँ और मुझे पता नहीं कि मेरा पापा कौन है, मेरे पापा कौन है, तो मैं आपसे पूछूंगा?
हाँ। हम्म। बिल्कुल। नहीं, नहीं, मतलब ही नहीं है।
नहीं पूछेंगे ना। तो सबसे बड़ी अथॉरिटी मेरे लिए कौन होगी? मेरी माँ।
मेरी माँ। हम्म।
माँ ही बता सकती है कि मेरे पापा कौन है और दूसरा पर्सन कोई बता ही नहीं सकता।
बिल्कुल। बता ही नहीं सकता।
तो फर्स्ट प्रोसेस क्या है कि आप शॉर्टकट अपनाएं, आप अपने माँ से पूछें कि आपके पापा कौन है, या दूसरा प्रोसेस है कि दुनिया में जितने लोग हैं ना, सबका डीएनए टेस्ट कराएं।
जी। हम्म। हाँ, <laughs> ये तो पॉसिबल ही नहीं है।
ये तो पॉसिबल ही नहीं है।
जी।
तो यहाँ पे हम मूर्ख क्यों बन रहे हैं? क्योंकि हमने अपने धर्म का जो शास्त्र है, धर्मशास्त्र, उसको पढ़ा नहीं।
जी। हम्म।
और third person well dressed, well educated, kind of so called education, educated person आया हमारे सामने और एंड वी इन्फ्लुएंस्ड।
हाँ।
हम उनसे देख के इन्फ्लुएंस हो गए। जैसे कि आप देखेंगे फॉरेन कंट्री में एक गरीब से गरीब व्यक्ति जो जॉबलेस है एंड काइंड ऑफ रोड पे सो रहा है, अगर वो इंडिया आता है तो हमें देख के बहुत प्रभावित होते हैं उनसे कि वाह, दे आर फॉरेनर्स, है ना, फॉरेनर्स।
हम्म। हम्म। हाँ, फॉरेन रिटर्न।
जबकि, जबकि उनका अस्तित्व बहुत खतरे में है, <laughs> वो खुद प्रॉब्लम में है, लेकिन हम बड़े से बड़े लोग उनसे इन्फ्लुएंस हो जाते हैं and we give them respects and वो जो भी बोलते हैं हम उनको पालन करने की कोशिश करते हैं।
हाँ। सही बात है। हाँ। हमारे यूपी में एक कहावत कही जाती है कि घर का yogi जोगी और आम गाम को सिद्ध।
<laughs>
यानी कि घर के में, में भले ही हमारे एक जेंटलमैन बैठा हो, हम उसे जेंटलमैन नहीं मानेंगे।
नहीं मानेंगे।
और अगर दूसरे देश से कोई वेटर भी आ जाए, भले ही हमारे गांव का है, तो हम उसे कहेंगे देखो कितना बड़ा आदमी आ गया, फॉरेन से आया, लंदन से आया या अमेरिका से आया।
<laughs> वेटर भी आ जाए, <laughs> एग्जैक्टली, कितना बड़ा आदमी है, एग्जैक्टली। तो यही चीज़ है। तो क्या हुआ कि विदेश से कुछ आतताई काइंड ऑफ पर्सन जो डिस्ट्रॉइंग मेंटालिटी जिनका था, वो लूटने, लूट, लूटने वाली मेंटालिटी जो डिस्ट्रैक्शन पे ज़्यादा बिलीव करते थे, वो हमारे देश आए और हमें लगा कि वाह <laughs> ये तो हमारे देवी देवता पर मतलब हमारे यहाँ आ गए।
जी। लूटने आए थे। हम्म। हम्म। बिल्कुल। हाँ।
और उन्होंने क्या किया, हमारे इमोशंस के साथ धीरे धीरे चीट करना शुरू कर दिया।
हम्म।
और फिर जो है कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने क्या किया कि ऐसा एक स्लोगन चला दिया कि घर में mahabharat या भगवत गीता रखने से झगड़ा होता है,
हाँ, ये बहुत बड़ा पॉइंट है। mahabharat नहीं पढ़ने दिया जाता घर में, रखने नहीं दिया जाता है।
नहीं पढ़ने दिया जाता है, नहीं रखने दिया जाता है, क्योंकि ऐसा ये प्रोपेगेंडा फैलाया गया, ये प्रोपेगेंडा फैलाया गया ताकि लोग अपने घर में mahabharat या बाकी जो ग्रंथ हैं वो घर में रखें ही नहीं।
हाँ जी। हम्म।
और जब घर में रहेंगे नहीं, आपके पास, मेरे पास कुर्ता घर में है ही नहीं तो मैं पहनूंगा कैसे?
हम्म। बिल्कुल।
तो जब घर में ग्रंथ है ही नहीं और लाइब्रेरी सिस्टम को डिस्ट्रॉय कर दिया गया है, तो हम कहाँ, कहाँ जाएं पढ़ने के लिए?
हम्म। सही बात है।
तो उस सिचुएशन में व्यक्ति धीरे धीरे अपने धर्म से दूर होता चला गया।
हम्म।
और अपने बच्चे बच्चे को धर्म का ज्ञान था नहीं और धीरे धीरे उन चीज़ को फॉलो करने लगे।
हम्म।
जैसे इस संसार में कहा जाता है कि मटेरियल जगत में दो चीज़ें आपको बहुत जल्दी इन्फ्लुएंस करेगा, first light and second sound. जितना आप जैसे कि शोरूम या कहीं भी जाते हैं, अगर लाइटिंग की व्यवस्था बहुत ज़्यादा है, that that will definitely attract you, and the music, the sound, हाँ डेफिनेटली साउंड।
हम्म। hmm. हाँ, वो एम्बिएंट म्यूजिक वहां पर आपको अट्रैक्ट करता है।
तो इन लोगों ने उस चीज़ का फ़ायदा उठाया, चकाचौंध वाली दुनिया को दिखाया, मॉडर्नलाइज कर दिया चीज़ों को, लोगों को पसंद आया।
हम्म।
जो निक्कर बनियान में पहन के अपना जीवन अच्छा you know kind of जीवन जीते थे, उनको लगा, लुंगी पहन के चलते थे, तो उनको सडनली लगा कि अरे ये तो बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग है, मस्त पैंट आया, डालो खोलो डालो, टी शर्ट आया, कितने अच्छे कपड़े पहन रहे हैं, उनका सोच कितना अच्छा है, वो साइंस कितना अच्छा, साइंस साइंटिफिक लाइफ जीते हैं, और हम अंधविश्वास में जी रहे हैं।
हाँ, लुंगी पहनकर चल रहा था जीवन। हाँ। हम्म। हम्म। देखो वो दूसरे देश से आया, देखो कितने अच्छे कपड़े पहनता है। हम्म। जी। बिल्कुल।
नहीं, कोई कोई भी धर्म except Hindu, Hinduism, if we talk about other religion, Muslim धर्म के ग्रंथ कभी वो साइंस को रिलीज नहीं कर सकते।
हम्म।
साइंस के ऊपर उनका धर्म ग्रंथ नहीं है कि मैंने साइंस का साइंटिफिक चीज़ें इन धर्म ग्रंथ से लिया है, कभी कोई क्लेम नहीं कर सकता। क्रिश्चियनिटी, कोई साइंटिस्ट ये ब्लेम, इवन साइंस साइंटिस्ट जो है क्रिश्चियनिटी के अगेंस्ट है कि इनमें धर्म है ही क्या, ये आपको जीना सिखा रहा है।
हम्म।
That is on very basic level. हमारे हिंदुइज्म में देखेंगे तो हमें पहले से पता होता है कि ये मेरी सिस्टर है, ये मेरी मदर है, और हमें उन पर गलत नज़र नहीं रखना।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन क्रिश्चियनिटी में देखेंगे तो हमें ये राम भगवान, बाकी जो अवतार थे, इनकारनेशन थे भगवान के, वो हमें ये नहीं बता आ रहे हैं कि धीरज जी, तुषार जी, ये आपकी माँ है, ये आपकी सिस्टर है, इनके ऊपर गलत नज़र मत रखो।
हम्म।
इवन हम तो हमारे जो आ, आ, क्या कहते हैं, कुल कुल में जो गुण मिलते हैं, अगर
जी। सहगोत्री कल्चर।
हाँ, अगर गोत्र अगर एक हो तो उसमें भी शादी नहीं होती, दूसरा गोत्र हो तो उसमें शादी होती है।
जी। बिल्कुल नहीं होती।
That means एक्चुअली एक जेनेटिक, आपने सुना होगा कि जेनेटिक प्रॉब्लम, तो एक गोत्र में क्या होता है, जैसे कि अगर आपके बॉडी में कुछ ऐसा,
इसके पीछे क्या लॉजिक है? जी। जी। पहले तो मैं चाहूंगा आप व्यूअर्स को गोत्र सिस्टम समझाएं, क्योंकि बहुत सारे लोगों को गोत्र सिस्टम नहीं पता।
देखिए गोत्र सिस्टम क्या होता है कि पूर्वज हमारे ऋषि थे।
जी।
जैसे हमारा सिस्टम स्टार्ट होता है जब इस संसार का यूनिवर्स जो है, यूनिवर्स जब स्टार्ट होता है तो ब्रह्मा जी से द्वारा होता है।
जी।
तो ब्रह्मा जी के बाद जो है आई थिंक ग्यारह बारह ऋषि होते हैं।
जी।
उस ऋषि के माध्यम से इस संसार को जो अगस्त ऋषि थे, अगस्त ऋषि के बाद जितने भी आगे प्रजनन हुआ, जो जीव आए, उन्हीं के माध्यम से आती है।
जी। हम्म। ओके, यानी कि एक ऋषि जिनकी संतानें होती गई और एक जो उनकी फैमिली ट्री बनती गई, दैट इज गोत्र सिस्टम।
तो kind of and centre of या एग्जैक्टली गोत्र सिस्टम।
हम्म।
जैसे कि अगर कोई शर्मा वर्मा जो भी है तो वो अपने सेल्फ मेड टाइटल नहीं लगा रहा है, वो जो उनके पूर्वज हैं, हाँ, उनके उनके फादर ने, फिर उनके फादर ने, उनके फादर ने, दे आर पूर्वज।
जी। जी। उनके फादर ने दिया, उनके फोर फादर्स ने दिया।
तो उसी तरह गोत्र सिस्टम जो है, गोत्र सिस्टम को आगे एस्टेब्लिश किया गया।
जी।
तो उसी तरह अगर आप देखेंगे, कभी हम iskcon की बात करते हैं तो iskcon में भी अगर हिंदुइज्म की बात करें तो ये बहुत बड़ा पॉइंट होता है कि आजकल baba के प्रति लोग लोगों का अलग रुझान होता है कि कोई भी baba जो अच्छा बोलते हैं या you know जो बहुत फेमस है, जो बहुत फेमस है, जो अट्रैक्ट कर रहे हैं, जो इन्फ्लुएंस कर रहे हैं बहुत ईजिली लोगों को, तो उनसे हम बहुत जल्दी अट्रैक्ट हो रहे हैं, बहुत जल्दी इन्फ्लुएंस हो रहे हैं और उनको फॉलो करते हुए उनको हम गुरु मान लेते हैं।
जो अट्रैक्ट कर सकते हैं लोगों को, इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। हम्म। जी।
लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। एक्चुअली अगर आप देखिए, अगर आप, आपको कोई ट्रीटमेंट लेनी है अगर किसी डॉक्टर से, तो क्या जो अच्छा ट्रीटमेंट कर रहा है उसके पास जाएंगे या पहले डिग्री देखेंगे?
हम ट्रीटमेंट देख, हाँ, degree is important, but उसकी, उसका सक्सेस रेट क्या है?
Degree is important, degree is important, और फिर उसके बाद देखेंगे कि कौन अच्छा कर रहा है, सक्सेस रेट क्या है।
हम्म।
तो उसी प्रकार अगर मान लो फॉर एग्जाम्पल आप मेरे पिता हैं और मैं आपका बेटा हूँ, and you are excellent doctor, बहुत अच्छा doctor, and you are very famous in this state city.
जी। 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 hmm.
अब सिचुएशन क्या है कि चूंकि हमारा हॉस्पिटल एंड क्लिनिक सब कुछ हमारे घर में ही है, तो मैं आपसे देख देख के सब कुछ सीख गया and I become excellent doctor without any degree, जबकि आपके पास सब कुछ है, डिग्री भी है एंड you are authorised to. अब सिचुएशन क्या है कि मैं आपको देख देख के सब कुछ सीख गया, लेकिन अब सोचिए कि अब मैं चाहता हूं कि मेरा एक अलग क्लिनिक हो, क्या ये पॉसिबल है?
हम्म। हम्म। नहीं।
पॉसिबल नहीं है। जबकि मैं आपसे एक अच्छा ट्रीटमेंट दे सकता हूं और लोगों के प्रति एक रूमर्स भी फैल चुका है कि पापा से जो बेटा है वो एक अच्छा ट्रीटमेंट दे रहा है, एक मेडिसिन में ही सब कुछ, सारा बीमारी खत्म।
बिल्कुल। हम्म। ओके। हाँ।
लेकिन अगर मैं अपना एक क्लिनिक खोल भी लूँ ना तो ऑथराइज नहीं हूँ, लाइसेंस नहीं है मेरे पास।
ऑथराइज्ड नहीं हूँ, लाइसेंस नहीं है मेरे पास, बिल्कुल।
अगर कल के डेट में अगर हमारे ऊपर कुछ अगर मान लो गवर्नमेंट को पता चलता है तो मैं जेल भी जा सकता हूँ।
जेल भी जा सकता हूँ, सही बात है।
दैट मीन्स कि अगर आप बम बनाना चाहते हैं तो you are not authorise to, लेकिन अगर गवर्नमेंट आपको परमिशन देती है देन यू आर ऑथराइज्ड.
जी।
तो दैट मीन्स कि आपके पास ज्ञान और नॉलेज और जितने भी जो भी चीज़ है आपके पास वो मैटर नहीं करता जब तक ऑथराइज्ड आप नहीं हैं।
हम्म।
नहीं है तब तक आप झोला छाप कहलाएंगे। अगर आपने बम बना लिया तो आप टेररिस्ट कहलाएंगे, चाहे आप कितना भी नॉलेजेबल क्यों ना हो, है ना।
ओके। ग्रेट।
तो उसी प्रकार जो बाबा हैं, कभी-कभी हमारे अंदर बहुत अच्छी अच्छी क्वालिटी होती है कि we can speak better than anyone, anyone, we can even compete anyone while we speak.
हम्म। जी।
तो उस सिचुएशन में कन्वेंसिंग पावर हमारे अंदर इतना है कि वी कैन कन्विंस एनीबडी. और सोशल मीडिया के ज़माने में लोग वीडियो अपलोड कर रहे हैं, गेटिंग इनटू इट.
हम्म। हाँ, अपलोड, हाँ, गेटिंग द व्यूज।
हाँ, उस सिचुएशन में, हाँ, तो उस सिचुएशन में क्या हो रहा है, लोग उनके ऊपर शरणागत हो रहे हैं, जबकि एक सिस्टम के द्वारा होना चाहिए।
जी।
तो हमारे जो सिस्टम में, जो हमारे हिंदू hindu dharm में चार संप्रदाय बताए गए जो ऑथेंटिक हैं।
हम्म। जी।
जैसे कि अगर कोई डॉक्टर के पास जाएंगे तो या, या तो एम बी बी एस होगा या तो एम डी होगा। किसी इंजीनियर के पास जाएंगे तो या तो बीटेक का डिग्री होगा या बीई का डिग्री होगा, मतलब ग्रेजुएशन डिग्री होगा।
बिल्कुल।
तो उसी प्रकार जो गुरु या जो, जो एक भक्त या भक्ति करने का जो प्रोसेस है, आप सेल्फ मेड नहीं बन सकते कि आपने इंजीनियरिंग का बुक मार्केट से खरीद लिया and you become better engineer than like degree people.
हम्म। हम्म।
लेकिन ये आपका नहीं, आप मतलब कर ही नहीं सकते।
बिल्कुल।
आप समझिए बात को।
हम्म।
आपके पास हो सकता है ज्ञान बहुत हो, लेकिन चूंकि सामने वाले के पास नॉलेज कम भी हो लेकिन डिग्री है, he is authorise to open clinic, है ना।
हाँ, बिल्कुल। हम्म।
तो अब सिचुएशन क्या है, चार हमारे पास ऑथेंटिक संप्रदाय हैं। पहला ब्रह्म माधव गौड़ीय संप्रदाय, दूसरा है श्री संप्रदाय, जो पहला ब्रह्म माधव गौड़ीय संप्रदाय ब्रह्मा जी के द्वारा आता है, दूसरा श्री संप्रदाय मीन्स लक्ष्मी जी के द्वारा आता है, तीसरा रुद्र संप्रदाय जो शिव जी के द्वारा आता है, एंड चौथा चार कुमार संप्रदाय जो कि ब्रह्मा जी के चार पुत्र हैं, सनक सनंदन सनातन। तो ये चार संप्रदाय जो हैं वही अगर संप्रदाय को आप फॉलो करते हैं then you are authorise to like become a guru and and you can make disciple.
जी। okay. यानी कि कोई भी गुरु अगर है तो आप उससे पूछिए कि आप किस संप्रदाय से हैं।
आपका संप्रदाय किस संप्रदाय से है?
ओके।
अगर उस संप्रदाय नहीं बता पा रहा है तो अगर आप आसाराम बापू या राम रहीम तो सेल्फ मेड गुरु हैं, means he has convincing power,
हम्म। हम्म। उन्होंने पब्लिक के मतलब की बात की, पब्लिक ने पलटकर उनको नमस्कार किया और बन गए एक गुरु, जम गया धंधा।
नमस्कार किया, बन गए गुरु। एग्जैक्टली। तो ये सिचुएशन। तो जो iskcon है, iskcon को हमने इंटरनेशनल, जैसे कि आप जैसे इंडिया में बीसीसीआई बोलते हैं, तो दैट मीन्स कि वो हमारे इंडिया स्टेट मतलब नेशनल लेवल पे है, लेकिन वही जब इंटरनेशनल लेवल पे चीज़ें चली जाती है तो उसको आईसीसी बोलते हैं।
जी। हम्म। जी।
तो हमारे इंडिया लेवल पे उसको ब्रह्म माधव गौड़ीय संप्रदाय बोलते हैं iskcon को।
हम्म।
लेकिन यही iskcon एस्टेब्लिश हो गया पूरे वर्ल्ड में, that means international society for Krishna consciousness.
हम्म। Okay.
तो इंटरनेशनल सोसाइटी बना दिया हमने, लेकिन उसके रूट कॉज को नहीं जान रहे, रूट को नहीं समझने की कोशिश कर रहे हैं कि ये है क्या।
हम्म।
हमें लगता है ये विदेशी संस्था है, नहीं, हमने इंडिया को ही विदेश में ले गए।
हम्म।
इंडिया में जो ब्रह्म माधव गौड़ीय संप्रदाय था उसको हम विदेश में ले गए, इसलिए ये इंडियन चीज़ें अब इंटरनेशनल बन गई है, इंटरनेशनल सोसाइटी बन गई है।
ओके।
तो ये
इसलिए iskcon में ज़्यादातर फॉरेनर्स कनेक्टेड रहते हैं, इसीलिए वो जो एक कल्चर है वो मुझे लगता है, लेकिन इसमें कुछ गलत भी नहीं।
हाँ।
हिंदू सभ्यता, सनातन सभ्यता, krishna का नाम, ram का नाम अगर वर्ल्ड लेवल पर जा रहा है तो बहुत अच्छी बात है, तो गर्व करने की बात है कि चलिए फॉरेनर्स आ रहे हैं, हमसे इंटरकनेक्टेड हो रहे हैं।
एग्जैक्टली, हम्म एग्जैक्ट
आप iskcon से जुड़े हुए हैं। मैं ये भी समझना चाहूंगा, एक आपने बीच में बात कही थी कि गीता और mahabharat इनको घर में रखने से भी आदमी पहले सोचता है कि रखूं या नहीं रखूं, क्यों ये नहीं रखने जाते?
हम्म। हम्म। हम्म।
आपने ये तो खैर क्लियर किया कि इसके पीछे क्या वजह थी। ये कितना बड़ा ज्ञान का भंडार है mahabharat और गीता, क्योंकि गीता और mahabharat दोनों को ना डिटैचमेंट से जोड़ा जाता है कि ये लड़ाई करवाने की बातें हैं mahabharat के अंदर, गीता कहती है डिटैच, सब छोड़ दो, चलो संन्यास और मुक्ति की ओर।
हम्म
तो क्या ये ऐसा ही है?
<clears throat> देखिए, भगवत गीता भगवान krishna ने अर्जुन को सुनाया।
जी।
आप यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमारे देश में है कि लोग भगवत गीता को कभी पढ़ा नहीं।
हम्म।
अब देखिए, अर्जुन जो हैं वो हाउस होल्डर हैं, मीन्स गृहस्थ लाइफ जी रहे हैं, उनकी पत्नी भी है, बच्चे भी हैं।
अर्जुन, आप सुनेंगे फर्स्ट चैप्टर में तो अर्जुन कह रहे हैं कि मुझे सब कुछ, ये ये जो मेरे सामने है, ये मेरे चाचा हैं, मेरे ताऊ हैं, मेरे परिजन हैं, मैं इनके साथ युद्ध करूं कृष्णा, मैं ये नहीं कर सकता।
बिल्कुल।
उसका गांडी you know हाथ कांप रहे हैं कि मैं अपने परिजन के साथ युद्ध नहीं कर सकता, हाथ कांप रहे हैं, उसके गांडी हाथ से छूटा जा रहा है जो धनुष था।
हम्म।
और कृष्ण को कह रहा है कि कृष्ण तुम मुझे कन्विंस नहीं कर सकते अपने परिजनों के साथ युद्ध करने के लिए। लेकिन भगवान क्या कहते हैं, अब सोचिए जो आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी है, भगवान कहते हैं कि तुम एक क्षत्रिय हो।
हम्म।
हमारे यहाँ चार वर्णा सिस्टम है, मतलब चार वर्ण और चार आश्रम। चार वर्ण जो है, पहला ब्राह्मण, दूसरा क्षत्रिय, तीसरा वैश्य एंड चौथा शूद्र। ये हमारे गुण और कर्म के अनुसार विभाजन किया गया, ये भगवान के द्वारा किया गया है। अगर आपके अंदर क्षत्रिय का गुण है तो यू आर क्षत्रिय। अगर आपके अंदर ब्राह्मण का गुण है, अगर आप एक शूद्र, ऐसा हमारा ये जो मुगल एंड अंग्रेज ये सब आए, इन्होंने हमारे वर्णा सिस्टम को you know ख़त्म कर दिया।
ओके। हम्म।
और फिर क्या हुआ, अगर आप पॉलिटिशियन हैं तो आपके घर में जो बच्चा हुआ पॉलिटिशियन, अगर आप एक्टर हैं तो आपके घर में बच्चा हुआ तो एक्टर, अगर आप शूद्र हैं एस सी एस टी, आपके घर में बच्चा हुआ एस सी एस टी, और आपके घर में ब्राह्मण, आप ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करते हैं तो आपके घर में जो बच्चा हुआ तो ब्राह्मण फैमिली।
हम्म। जी। हम्म।
ऐसा नहीं था, हमारा वर्णा सिस्टम गुण और कर्म के अनुसार विभाजन किया गया।
हम्म। ओके, ये जन्म और जात या धर्म से जुड़ा हुआ नहीं है।
बिल्कुल नहीं, ये हमारे शास्त्र कह रही है, भगवत गीता कह रही है।
ओके। हम्म, मतलब शूद्र के घर में भी ब्राह्मण जन्म ले सकता है।
एग्जैक्टली ब्राह्मण बन सकता है, एक शूद्र ब्राह्मण बन सकता है।
ओके।
क्या एक शूद्र आईटी इंजीनियर नहीं बन सकता? क्या एक शूद्र ऑफिसर नहीं बन सकता?
बिल्कुल बन सकता है।
क्या एक शूद्र डॉक्टर नहीं बन सकता?
जी।
अगर एक डॉक्टर के पास आप जा रहे हैं तो क्या डॉक्टर को आप बोल रहे हैं एस सी एस टी? नहीं बोल रहे हैं।
नहीं।
डॉक्टर को आप एम बी बी एस या एम डी कह के बुला रहे हैं।
हम्म।
Suppose I am M B B S and M D and my name is Dheeraj,
And doc- and medicine या फिर मेडिकल या फिर डॉक्टर, उसकी एक नॉलेज है और उसका मैं कह सकता हूं धर्म है, इसीलिए हम उसे सिर्फ डॉक्टर बोल रहे हैं।
धर्म डॉक्टर बोल रहे हैं। तो उसी
हम्म, हम ये नहीं देख रहे डॉक्टर मुस्लिम है कि हिंदू है कि शूद्र है या कौन सी जात से आता है।
हिंदू है या किस शूद्र है या ब्राह्मण है, हम नहीं देख रहे हैं इस चीज़ को।
बिल्कुल। हम्म।
तो उसी प्रकार क्या होता है कि जो गुण और कर्म के अनुसार ही ये हमारी जात पात डिवाइडेड थी कि अगर जैसे कि आपके घर में भी अगर कोई आप देखेंगे कि ब्रदर सिस्टर जो भी होंगे, मैं, मैं भी तीन भाई हूँ, तो मैं मैथ से ऑनर्स किया, you know graduation भी किया, लेकिन मैंने अपने भाई को भी मैथ दिया, उसको समझ नहीं आया तो उसने बायोलॉजी लिया।
जी। जी। हम्म।
फिर छोटे वाले को मैंने बोला कम से कम बायोलॉजी तो ले लो, तो उसने बोला नहीं मुझे समझ नहीं आ रहा, मुझे कॉमर्स समझ में आ रहा है।
हम्म। हम्म।
तो कॉमर्स में उसने टॉप किया।
जी।
तो दैट मीन्स कि हर किसी का, हर व्यक्ति का एक अपना अंडरस्टैंडिंग है, Level of understanding different different है।
बिल्कुल। हम्म।
तो उसी अनुसार अगर कोई व्यक्ति साइंटिस्ट नहीं बन सकता, कोई व्यक्ति ब्राह्मण नहीं बन सकता और ब्राह्मण जैसा एक्ट नहीं कर सकता, उसके अंदर क्षत्रिय गुण है, अगर जैसे अभी ओलंपिक हुआ, कोई पहलवान बन सकता है तो आप उसको तीरंदाज बनाएंगे, अगर सचिन तेंदुलकर कोई कहता सिंगर बन जाओ तो वो संभव नहीं था ना।
बिल्कुल नहीं था।
तो उसी प्रकार जो है ये सब गुण और कर्म के अनुसार विभाजन किया गया था, जो इन्होंने हमारा डिस्ट्रॉय कर दिया।
हम्म।
तो भगवान अर्जुन को बोल रहे हैं कि अर्जुन तुम एक क्षत्रिय हो, तो क्षत्रिय का जो गुण और धर्म है तुम निभाओ। भगवान कहाँ कर रहे हैं, सब कुछ छोड़ो और जाओ साधु। अर्जुन बोल रहे हैं कि भगवान मुझे ये युद्ध नहीं करना, मैं अपने परिजनों के साथ युद्ध करके भी अगर कुछ हासिल कर लिया, उन्हें मारकर हासिल, मान लो कि आप मेरे भाई हैं, मैं आपको मारकर अपना ये राजपाट हासिल कर भी लिया तो मैं you know <laughs> मैं वीर नहीं कहलाऊंगा, कोसूंगा ऑब्वियसली।
कोई फायदा नहीं है, जिंदगी भर खुद को कोसूंगा, मैंने अपने भाई का कत्ल किया।
तो वही भगवान अर्जुन भगवान को बोल रहे हैं, लेकिन भगवान क्या अर्जुन को बोल रहे हैं कि अर्जुन तुम्हारा क्षत्रिय का अगर तुम अगर इस युद्ध को नहीं लड़ते हो तो उधर दुर्योधन है, अगर तुम कमंडल लेके एक साधु बन जाते हो तो उधर जो दुर्योधन है वो दुर्योधन बहुत आतताई माइंड है, means he is not good person.
हम्म।
अगर उसे तुम सब कुछ राजपाट ऐसे ही दे दोगे तो वो क्या करेगा, हमारी बहन बेटियों को ऊपर बहुत अत्याचार करेगा। बात समझ रहे हैं?
जी।
तो उसी प्रकार अर्जुन को बोल रहे हैं कि अर्जुन यू आर ए क्षत्रिय, तुम अपना क्षत्रिय धर्म निभाओ और ये युद्ध लड़ो।
हम्म।
यहाँ कहाँ बोल रहे हैं भगवान? तो बोल रहे हैं कि तुम, अर्जुन स्वयं बोल रहे हैं कि मुझे ये सब छोड़ छाड़ के मुझे संन्यास जीवन जीना है, मुझे जाने दो। लेकिन भगवान उसको कन्विंस कर रहे हैं कि नहीं, तुम अपना धर्म निभाओ।
जी।
एक व्यक्ति का एक धर्म होना चाहिए, एक पिता का धर्म होना चाहिए कि अपने बच्चे को सही से पालन पोषण करे, एक डॉक्टर का धर्म होना चाहिए कि अपने मरीज को सही ट्रीटमेंट करे, तो एक क्षत्रिय का भी धर्म होना चाहिए कि आपको युद्ध लड़ना है। तो यहाँ
धर्म क्या है, ये कैसे कोई पता लगाए कि मेरा धर्म क्या है? ये हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, ये मुझे नहीं लगता कि आपकी इस डेफिनेशन के बाद धर्म बचा है।
देखिए,
अब धर्म क्या है, मेरा धर्म क्या है, आपका धर्म क्या है, हम सबका धर्म क्या है?
एक्चुअल religion मीन्स जो होता है ना, टू लव गॉड,
हम्म। अपने गॉड से कनेक्ट होना।
religion means, हाँ, that that is on top most.
जी।
जैसे कि आप मान लो कि आप लोअर एजुकेशन ले रहे हो, first to tenth class, that means you have to read everything, आपको सब कुछ पढ़ना है, आपको science, arts, commerce, biology, English, Hindi, हर चीज़ आपको सही एजुकेशन दिया जाएगा।
ji.
लेकिन जैसे जैसे आपका स्टैंडर्ड ऊपर चला चलता जाएगा, उस स्टैंडर्ड के अनुसार चीज़ें डिवाइड होती जाएगी। आप टेंथ के बाद अगर आप मान लो कि इंटरमीडिएट एजुकेशन ले रहे हैं तो वहाँ पे आपको एक चूज़ करना होगा, साइंस या तो कॉमर्स या तो आर्ट्स। फिर आपने साइंस मान लो चूज़ किया इंटर प्लस टू में, फिर आप ग्रेजुएशन में गए, ग्रेजुएशन में साइंस में भी एक सब्जेक्ट चूज करना होगा आपको, या तो आप फिजिक्स चूज करें या तो मैथ या तो केमिस्ट्री या तो बायोलॉजी, इस तरह से।
बिल्कुल। जी।
अगर आपने मान लो कि केमिस्ट्री चूज़ किया तो केमिस्ट्री में जब आप पीएचडी करेंगे तो केमिस्ट्री का एक टॉपिक चूज करना होगा आपको।
हम्म।
फिर आपको या तो एटम या तो कुछ भी kind of you know topic choose करके आपको आगे फॉरवर्ड करना है। लेकिन जब साइंटिस्ट बनेंगे तो आपको सिर्फ एक ही, कभी आपने सोचा होगा कि जैसे कि जो हमारे बल्ब के जो एडिसन, थॉमस अल्वा एडिसन थे, सिर्फ उन्होंने एक बल्ब पे 2000 टाइम, 2000 टाइम्स उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था।
जी। हम्म।
तो आप सोचिए क्यों?
और बार बार फेलियर होते गए तब भी।
क्योंकि बार बार फेलियर होते रहे, क्योंकि उनका लेवल उस लेवल पे चला गया था।
हम्म।
पीएचडी के बाद जो है सिर्फ वो टंगस्टन पे ही, टंगस्टन पे ही अपना काम करेंगे।
जी।
दैट मीन्स कि टंगस्टन पे ही उनको रिसर्च करना है। If you if you will become scientist, मतलब आप एक subject, topic and then one एक पर्टिकुलर चीज़ पे ही आपको रिसर्च करना है।
हम्म। जी।
तो उसी प्रकार एक धर्म जो है ना, धर्म एक अलग अलग चीज़ में डिवाइड है। एजुकेशन सिस्टम आपने समझ लिया, तो धर्म भी अगर आप लोअर लेवल पे जाना चाहते हैं तो एक पिता का धर्म क्या है आपको निभाना है। अगर आप एक एम्प्लॉय हैं तो एम्प्लॉय का धर्म क्या है अपने ऑफिस में वो निभाना है। अगर आप एक हस्बैंड हैं तो हस्बैंड का क्या है।
हम्म।
और अगर आप भगवान को अगर कृतज्ञता व्यक्त करना चाहते हैं कि आपका एक devotee का क्या धर्म होना चाहिए भगवान के प्रति, तो उस धर्म को भी हमें समझना चाहिए।
तो धर्म एक अलग ही परिभाषा मुझे नजर आती है जो आपने अभी मुझे समझाई कि धर्म वो नहीं है जिस घर में आपने जन्म लिया, धर्म वो है जिसको आपने धारण किया। आपने कहा कि मैं अगर आर्मी में जा रहा हूं, मिलिट्री में जा रहा हूं, तो मेरा धर्म है कि मैं देश की रक्षा करूं। अगर मैं मंदिर में घंटी बजा रहा हूं तो मेरा धर्म है कि मैं सुबह उठूं, भगवान का पूजन करूं और जो भक्त आ रहे हैं उनके लिए सुविधाएं वहां पर भगवान के लिए रहें, पूजन करूं।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली बिल्कुल
यानी कि धर्म वो जो मैंने धारण किया, जो मेरा प्रोफेशन, हम जिसे कहते हैं ना कि प्रोफेशन है मेरा ये, तो ये, ये धर्म से जुड़ा हुआ है।
हाँ। प्रोफेशन
आपसे बहुत अच्छी अच्छी बातें यहाँ पर हो रही हैं और भी बहुत अच्छी अच्छी बातें हम करते रहेंगे। आ, थोड़ी चीज़ें और मैं समझना चाहता हूँ, एक आध चीज़ मुझे और समझाई, क्योंकि धर्म तो इतना बड़ा है कि हम समझते रहेंगे और घंटों की चर्चा चलती रहेगी। वो हम किसी और podcast में करेंगे क्योंकि आ, बहुत लंबा podcast हो जाता है तो लोग कहते हैं बड़ा लंबा है, देखने में बड़ी असुविधा हुई।
एग्जैक्ट
खैर, एक आखिरी चीज़ मुझे और समझाइए कि जिस तरीके से धर्म को लेकर आजकल बहुत सारे लोग हैं और अलग-अलग बातें अलग-अलग तरीके से की जाती हैं, धर्म की परिभाषाएं भी अलग-अलग तरीके से दी जाती हैं, आपको क्या लगता है कि धर्म जो है, कोई भी व्यक्ति, एक सादा सा व्यक्ति, क्योंकि देखिए दो मार्ग हो सकते हैं, एक कर्म मार्ग हो सकता है, एक जो गीता में भी लिखा है, और एक ज्ञान मार्ग हो सकता है। ज्ञान है, हमें नॉलेज है और हमने उस नॉलेज का इस्तेमाल करके हमने अपने धर्म को पूरा किया। लेकिन जो व्यक्ति नहीं जानता, मैं प्रभु के पूजन की बात कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं कि भक्ति कैसे की जा सकती है।
हम्म हम्म
किसी को नॉलेज नहीं है कि सुबह उठकर भगवान का दिया, क्योंकि बहुत दिक्कत आती है यहां पर। कोई भी नॉलेजेबल पर्सन कहता है अरे तुम आरती सही से नहीं करते हो, ठीक है, तुम आरती करना नहीं आता, ठीक है, तो क्या उसकी पूजा भगवान को नहीं लगती?
बिल्कुल लगती है। देखिए, जब ब्रह्मा जी ने, जब ये सृष्टि का हम ज़्यादा डीप नहीं जाना चाहते क्योंकि टाइम समय,
जी। ज्ञान प्रधान है या कर्म प्रधान है?
देखिए भगवत गीता अठारह चैप्टर है, छः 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 मीन्स छः चैप्टर में डिवाइड किया गया उसको।
जी। जी। जी।
फर्स्ट सिक्स चैप्टर जो है कर्म पे है कि आप अगर कर्म के अनुसार जीवन जीना चाहते हैं तो कर्मी बनिए।
जी।
बीच में जो है भक्ति मार्ग है और लास्ट Twelfth I think thirteen to eighteen chapter जो है वो है ज्ञान मार्ग।
जी। जी।
अगर आप ज्ञान मार्ग से चलना चाहते हैं तो ज्ञान मार्ग भी है, लेकिन हर चीज़ का, जैसे कि मान लो आपको यहाँ से अगर आपको दिल्ली जाना है तो आप साइकिल से भी जा सकते हैं, पैदल भी जा सकते हैं, बाइक से भी जा सकते हैं, यू know <laughs> अपना चॉपर से भी जा सकते हैं, और आप अपना कार भी लेके जा सकते हैं।
जी। जी। बिल्कुल।
तो हर तरह का प्रोसेस है, तो वो टाइम टाइम टेकन है। तो हर चीज़ का एक प्रोसेस है। कर्म मार्ग से भी आप पहुंच सकते हैं, भगवान को प्रेम प्राप्त कर सकते हैं, ज्ञान मार्ग से भी कर सकते हैं, लेकिन उसका हो सकता है टाइम का ड्यूरेशन डिफरेंट हो।
जी।
उसी प्रकार जब ये सृष्टि जब बनी तो ब्रह्मा जी, हम ज़्यादा डीप नहीं जाना चाह रहे, तो ब्रह्मा जी को पता नहीं था कि मैं कौन हूँ, मैं कहाँ से आया हूँ।
हम्म। जी।
तो ब्रह्मा जी ने तपस्या किया, तपस्या किया, उन्हें एक्चुअली दो शब्द सुनाई दिया, तो प। तो तप करके उन्होंने लगभग पचास से साठ हजार साल तपस्या किया। जब तपस्या किया तो उनके हृदय में दिव्य ज्ञान प्रकाशित हुआ और उस दिव्य ज्ञान के अनुसार जो है पूरे सृष्टि का निर्माण हुआ। तो उसी प्रकार देखेंगे कि अगर कोई साइंटिस्ट है तो उसका बच्चा साइंटिस्ट नहीं होता। इसका मतलब है इंटेलिजेंस और नॉलेज जो है वो सेल्फ मेड नहीं है, वो कहीं से सप्लाई हो रहा है।
हम्म।
तो भगवत गीता में भगवान बोलते हैं कि जो इंटेलिजेंस है वो मेरे द्वारा सप्लाई हो रहा है। तो उसी प्रकार अगर कोई व्यक्ति है तो उसकी उत्कंठा, उसकी जो इच्छा है, उससे वो भगवत प्राप्ति कर सकता है।
ओके। हम्म।
तो भगवत गीता में भगवान बताते हैं कि मेरे मेरे यहाँ मतलब मेरे पास जो है चार तरह के व्यक्ति आते हैं। पहला जो व्यक्ति होता है वो होता है आर्थ, दूसरा अर्थार्थी, तीसरा जिज्ञासु एंड चौथा ज्ञानी।
अच्छा।
आर्थ मीन्स जो गरीब है, जो फ्रस्ट्रेटेड है, जो परेशान हो चुका है, जिंदगी से परेशान कि उसके पास मतलब कि कहीं होप नहीं है, वो होपलेस हो चुका है और लास्ट होप है या तो सुसाइड करे या तो भगवान के पास जाए,
जी।
भगवान के पास जाए। तो वो क्या करता है कि भगवान के पास शरणागत होता है एंड ही बिकम devotee.
जी।
दूसरे हैं अर्थार्थी। अर्थार्थी मीन्स कि जिसके पास सब कुछ है, ऑल रिचनेस, मतलब बहुत पैसा भी है, घर भी है, जॉब भी है, सेटल्ड है, लेकिन उसके अंदर डर है।
बिल्कुल। हम्म।
एक डर क्या है कि उस डर की वजह से कि कहीं ये सब कुछ मेरा छिन ना जाए, ख़त्म ना हो जाए, तो उस वजह से वो चैरिटी करता है और भगवान के पास जाता है।
जी। जी।
तीसरा है जिज्ञासु। जिज्ञासु वो सोचने लगता है कि ये सब चीज़ तो ठीक है, जैसे मैस्लो हायरार्की आपने सुना होगा, तो Maslow hierarchy basic necessity and then on the higher necessity.
बिल्कुल। जी।
तो उसी प्रकार जो जिज्ञासु हैं, जिज्ञासु क्या करता है, वो सोचता है कि यार कुछ तो है, व्यक्ति के अंदर से एक ऐसा क्या चीज़ निकल जाता है जो मर जाता है, सब कुछ खत्म हो जाता है, ये संसार बनाने वाला कोई होगा।
हम्म।
जिज्ञासा करना मतलब इनिशियल स्टेज पे है।
जी।
और एक ज्ञानी जो है ना, वो वो संबंध उसका एस्टेब्लिश हो जाता है कि मैं कौन हूँ, मेरा भगवान कौन है, वो सब कुछ। जिज्ञासु व्यक्ति सोचेगा कि गाय हरी घास खा रही है, उजला दूध कैसे दे रही है, ये संसार चलाने वाला कौन है, ग्रेविटेशनल फोर्स कौन मेंटेन कर रहा है, इतनी स्टार्स हैं, ये सब कुछ है, इतने मल्टीवर्स, ना जाने कितने सारे गैलेक्सीज, ये सब कुछ कौन ऑपरेट कर रहा है, अपने आप तो सब कुछ आया नहीं।
हम्म। बिल्कुल।
देखो आप सीजन, सीजन जैसे ही आता है अपने आप सीजनेबल फ्रूट्स है ना आने शुरू हो जाते हैं, फ्लावर्स अपने आप ऑटो पायलट मोड पे चल रहा है अपने आप।
सब कुछ एक ऑटो पायलट मोड पे चल रहा है।
तो चलाने वाला भी तो कोई होना चाहिए, एकाएक तो सब कुछ नहीं होगा।
जी।
इवन हम अपने जीवन किसी ने तो बनाया होगा।
किसी ने तो ये फॉर्मूला बनाया होगा।
तो वो जिज्ञासा करता है और जिज्ञासा करते हुए वो एक नॉलेज पे जब जिज्ञासा करता है तो उसके अंदर अगर कोई व्यक्ति बहुत इंटेंस के साथ, उसका इंटेंसिटी कैसा है उसके अनुसार भगवान उसको ज्ञान देते हैं।
जी।
तो उसके में कहा जाता है दिव्य ज्ञान हृदय प्रकाशित है। उसके अंदर दिव्य ज्ञान हृदय में प्रकाशित होता है और वो सब कुछ समझ जाता है, अपना आत्मस्वरूप को जान जाता है कि मैं कौन हूँ, मेरा संबंध क्या है भगवान के साथ, और फिर उस भगवान के साथ जो है हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, फिर उसके अनुसार वो जीवन यापन करता है।
जी।
जैसे अगर आप समझ जाएं कि आपकी माँ कौन है तो आपकी माँ के बीच में आपका क्या संबंध होना चाहिए और आपका क्या कर्तव्य होना चाहिए, फिर आप निभाएंगे अच्छे से।
बिल्कुल।
अगर पता ही नहीं होगा तो फिर तो आप एक नॉर्मल लेडी समझेंगे उसे, समझ रहे हैं।
बिल्कुल।
तो उसी प्रकार एक ज्ञानी स्तर पे जाने के बाद व्यक्ति के या तो अपने एफर्ट से करे, तो भगवान कहते हैं कि दुनिया में कोई व्यक्ति है ही नहीं जो अपने एफर्ट से मुझे प्राप्त कर पाए। भगवान भगवत गीता में बोल रहे हैं, या तो मेरे भक्तों के माध्यम से आए, no one can become direct devotee of mine, you can not approach him.
okay.
आप डायरेक्ट devotee भगवान का भक्त नहीं बन सकते। भगवान कह रहे हैं कि या तो मेरे भक्त के द्वारा ही आए तभी मैं उसको स्वीकार करूंगा। तो इसका मतलब है कि आप भक्त के माध्यम से जाएं, या तो आप भगवान को बहुत ज़्यादा, जैसे कि अगर आप कुछ करना चाहते हैं, ओलंपिक में जाना चाहते हैं या कुछ करना चाहते हैं, तो आप कुछ सोशल मीडिया के थ्रू ब्लास्ट कीजिए चीज़ें। अगर आप गवर्नमेंट ने रिकॉग्नाइज कर लिया देन दे विल डिसाइड, समझ गए ना? तो उनके ऊपर है,
आप भक्ति को इस लेवल पर ले जाइए कि भगवान को आपको देखना पड़ जाए।
देखना पड़ जाए, तो वो एक्सेप्शनल केस है, दैट इज एक्सेप्शनल केस.
हम्म, मजबूरी बन जाए। जी। हम्म।
लेकिन सबसे ईजीएस्ट प्रोसेस क्या है कि अगर आप प्रधानमंत्री से मिलना चाहते हैं तो आप पीएम हाउस जाएंगे डायरेक्ट मिलने के लिए, तो हो सकता है कि आपको टेररिस्ट समझ ले, तो उस सिचुएशन में आप प्रॉब्लम में पड़ सकते हैं।
हम्म। जी। बिल्कुल।
तो हो सकता है दो चार वीडियो धरना प्रदर्शन ये सब करें तो प्रधानमंत्री खुद, जैसे नहीं कहते, एक कहावत है कि अगर आप बीमार हैं तो आप डॉक्टर के पास जाते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा बीमार है तो डॉक्टर आपके पास आता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
बात समझ रहे हैं? तो उसी प्रकार अगर बहुत ज़्यादा इंटेंसिवली, मतलब जैसे कि अगर आप कुएं में गिर गए हैं तो आप कहेंगे कि कोई है बचाओ मुझे, तो कोई बचाने वाला नहीं है।
हम्म।
लेकिन अगर आप रोएंगे, रुदन करेंगे, चीखेंगे, चिल्लाएंगे, तो डेफिनेटली लोग सोचेगा कि आप प्रॉब्लम में हैं।
चीखेंगे।
तो उसी प्रकार आपकी इंटेंसिटी जो है वो बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है और उसी के अनुसार भगवान भी आपको अप्रोच करते हैं और फिर भगवान आपको ज्ञान देते हैं।
हम्म। वाह! जय हो। बहुत अच्छा डिस्कशन है, मुझे लगता है कि हम पूरे दिन बैठकर भी ये चलता रहेगा, चलता रहेगा, मेरे सवाल चलते रहेंगे आपकी।
हमारा शास्त्र ही ऐसा है।
हाँ, हमारा शास्त्र ही ऐसा है।
<laughs> एग्जैक्टली,
लेकिन बहुत अच्छा लगा आज आप इस podcast में आए, मुझे लगता है व्यूअर्स को बहुत अच्छा लगा होगा और मुझे ज़रूर कमेंट्स नीचे मिलने वाले हैं कि आप दोबारा बुलाइए, ये सवाल पूछिए, ये चीज़ पूछिए, क्योंकि बहुत लोग पूछते हैं सबके अपने।
मैं अब हमेशा अवेलेबल।
और मैं, आपने जैसे अभी कमिटमेंट किया है कि हमेशा आप तैयार हैं बात करने के लिए, तो हम दोबारा फिर कभी मुलाकात करेंगे और इसी तरीके से ज्ञान, भक्ति पर, धर्म पर चर्चा करेंगे, सनातन धर्म पर करेंगे। बहुत सारे सवाल। आज के लिए जय श्री कृष्ण।
Thank you so much. जय श्री कृष्ण।